क्या आप जानते वो हवाई जहाच के टायर में नाइट्रोजन गेस क्यों बरी जाती है हवा में 78% तक नाइट्रोजन होती है जबकि 21% ओक्सिजन और 1% अन्या गेसिस होती है नाइट्रोजन से रबर को कोई नुक्षान नहीं होता है जबकि ऑक्सिजन से टायर खराब हो सकता है ऑक्सिजन से अक्सर टायर की इलेस्टिजिटी और मजबूती खो जाती है ऐसे में ऑक्सजिजन रबर के कणों पर अटेक कर देती है जिससे टायर फ yellतने का खत्रा रहता है नेट्रोजन लंबे समय तक टायर में रह सकती है जबकि ओक्षिजन जल्दी से बाहर निकल जाती है तो यही काराने हुआ जो आज में नेट्रोजन बरी जाती है वीडियो जरा भी इंट्रोमेटी लगा तो लाइक शेर और सब्क्रेब जरूर करिए